Good afternoon to all, happy new year to all in advance. और आज जो हम आपके सामने वीडियो डालने जा रहे हैं, वीडियो शेयर करने जा रहे हैं, वो है ninth of Jan two thousand twenty one, उसके ielts एग्ज़ाम जो होने जा रहा है उसकी prediction की वीडियो। और उस दिन जो एग्ज़ाम होना वो अकेडमिक और जनरल दोनों का होना। सो जिन बच्चों ने एग्ज़ाम देना, जो जो एग्ज़ाम देने के बारे में सोच रहे हैं या जिन्होंने एग्ज़ाम भरा हुआ है पहले ही, वो एक बार ज़रूर जो हम prediction की वीडियो आपके सामने शेयर करने जा रहे हैं एक बार ज़रूर देख लें, क्योंकि आप पिछली prediction भी देख सकते हो, जो भी हमने prediction में बताया एग्ज़ाम उसी बेस के ऊपर आता है। सो आप देख सकते हो एक बार ज़रूर पेपर देने से पहले, क्या पता ये जो वीडियो है देखने से आपकी, आपको कुछ मिले, आपको बेनिफिट हो, है ना। सो प्लीज़ एक बार ज़रूर देखना ये वीडियो। और साथ ही साथ अगर किसी बच्चे को किसी भी मॉड्यूल में प्रॉब्लम आ रही है, कोई चीज़ समझ नहीं आ रही, तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हमने, आप वहाँ पे मैसेज कर सकते हो। और अगर कोई बच्चा इंस्टाग्राम नहीं चला रहा तो वो हमें कमेंट सेक्शन में बता सकता है, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो आपके सामने उसी टॉपिक के ऊपर अपलोड करें। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आज हम आपकी, आज जो वीडियो हम आपके सामने शेयर करने जा रहे हैं वो है prediction की वीडियो। सो एक बार ज़रूर देखना। सो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो मॉड्यूल है फर्स्ट वो है listening. Listening में सबसे पहले पार्ट वन की अगर बात करें तो पार्ट वन में चांसेस है फुल आने के, वो है फिलिप्स, और एमसीक्यूज आने के चांसेस बहुत हैं, और लेवल आएगा उसका इजी। सो प्रैक्टिस करनी है आपने अच्छे से, क्योंकि कई बार ये होता है कि कोई रूल्स हमेशा चेंज हो जाता है हर साल, ठीक है, तो कोई ना कोई रूल चेंज ना हो जाए तो थोड़ी सी फास्ट आ सकती है। जो कल का एग्ज़ाम हुआ था यानी कि ट्वेल्थ दिसंबर को, उसमें listening बहुत ईजी थी बट थोड़ी सी फास्ट थी। सो आपने फास्ट पे प्रैक्टिस करनी है, वो वहाँ पे आती है जब आप यूट्यूब पे वीडियो खोलते हो तो वहाँ पे प्लेबैक स्पीड आती है, तो वहाँ पे one point two five x वो खोल के आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो नेक्स्ट है पार्ट टू। पार्ट टू में चांसेस है फुल आने के एमसीक्यूज और साथ ही साथ मैप जरूर आएगा जिन्होंने 9 जन 2020 को एग्जाम देना। सो मैप में बहुत बच्चों को मैप बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है, सो मैप की प्रैक्टिस करना, मैप की अलग सी वीडियोस दी गई हैं और जिसमें आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो सकती है, तो उनको फॉलो करना, और लेवल आएगा उसका इजी टू मॉडरेट। फिर उसके बाद हम बात करें पार्ट थ्री की। पार्ट थ्री में चांसेस हैं आने के ब्लैंक्स और साथ ही साथ एमसीक्यूज आने के चांसेस है। सो एमसीक्यू की बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करना, एमसीक्यू के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं आने के। अब भी जो एग्जाम हो रहे हैं रिसेंटली तो उसमें एमसीक्यूज ज़्यादा आ रहे हैं और लेवल आएगा उसका ईजी। फिर उसके बाद है पार्ट फोर। पार्ट फोर की अगर हम बात करें तो पार्ट फोर में आपके पास चांसेस है आने आने के फिलिप्स, और वन वर्ड सिर्फ लिखना, वन वर्ड के ज़्यादा आप नहीं लिख सकते, और वन वर्ड बहुत ईजी होते हैं, हमें पता है कि हाँ अगर लास्ट पे है it means noun ही होगा, ठीक है, तो आप देख लेना, वो प्रैक्टिस करना अच्छे से, और इजी हो गई बट थोड़ी सी फास्ट हो सकती है पार्ट फोर में, सो फास्ट पे आप प्रैक्टिस करना। तो अगर हम फुल मॉड्यूल की बात करें तो listening आपकी ईजी आएगी जिन्होंने एग्जाम देना जन में।
फिर उसके बाद है नेक्स्ट मॉड्यूल यानी कि अकेडमिक वालों के लिए सबसे पहले बात करते हैं रीडिंग की। तो रीडिंग में पैसेज वन में आपके पास चांसेस है आने के लिस्ट ऑफ हेडिंग्स और फ्लो चार्ट आ सकता है। फ्लो चार्ट का मतलब कोई प्रोसेस दी गई होगी तो उस प्रोसेस में आपने क्या क्या चीज़ यूज़ की, कैसे कैसे प्रोसेस हुई, वो सारी चीज़ बतानी है, लाइक फिलिंग द ब्लैंक्स की तरह होगा ये, ठीक है। और लेवल आएगा उसका ईजी। फिर उसके बाद है नेक्स्ट हम बात करते हैं पैसेज टू की। पैसेज टू में आने के चांसेस है एमसीक्यूज और complete the sentences plus true false not given. So ये तीन चीज़ें आ सकती हैं, इनकी प्रैक्टिस करना। ट्रू फॉल्स not given में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं, तो हमने एक अलग सी वीडियो भी बनाई हुई है, आप देख के प्लेलिस्ट खोल के वहाँ पे देखना कि हमने कौन कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स डाली है, तो आप उनको फॉलो करना ज़रूर, आपके लिए अच्छी होगी। और लेवल आएगा उसका मॉडरेट। फिर अगर हम बात करें नेक्स्ट मॉड्यूल या नेक्स्ट जो हमारे पास पैराग्राफ है थ्री, पैसेज थ्री में फुल चांसेस है आने के मैच द इंफॉर्मेशन और ब्लैंक्स आ सकते हैं और साथ ही साथ समरी आने के चांसेस है और लेवल आएगा उसका इजी टू मॉडरेट। तो आपने अच्छे से प्रैक्टिस करनी है और पैसेज टू आपके पास थोड़ा सा लाइक मॉडरेट टू डिफिकल्ट आ सकता लेवल, सो उस हिसाब से आपने तैयारी करनी है। तो अगर हम बात करें फुल मॉड्यूल की कि रीडिंग कैसी आएगी, तो रीडिंग मॉडरेट आएगी हमेशा की तरह। रीडिंग हमेशा मॉडरेट आती है, एक पैरा सौखा आएगा, दूसरा मॉडरेट और थोड़ा जो थर्ड वाला हो सकता है वो थोड़ा ट्रिकी हो सकता है, ठीक है। तो आपने उस हिसाब से अपनी प्रैक्टिस करनी है। तो अकेडमिक वालों की जो रीडिंग आएगी वो मॉडरेट लेवल की आएगी। तो नेक्स्ट हम बात करें जनरल वालों की। जनरल वालों के लिए अगर हम बात करें पैसेज वन की, तो पैसेज वन में आपके पास चांसेस हैं आने के ट्रू फॉल्स not given और साथ ही साथ ब्लैंक्स आ सकते हैं और लेवल आएगा उसका इजी। फिर उसके बाद हम बात करें अगर पैसेज टू की, तो पैसेज टू में चांसेस हैं आने के चूज द करेक्ट ऑप्शन और साथ ही साथ हमारे पास चांसेस हैं आने के लिस्ट ऑफ हेडिंग्स और समरी। सो, आपने इन तीनों चीज़ों की तैयारी करनी। लिस्ट ऑफ हेडिंग बहुत सारे स्टूडेंट्स को डिफिकल्ट लगते हैं, आप हमने एक अलग सी वीडियो बनाई हुई है जिनको डिफिकल्ट लग रही है लिस्ट ऑफ हेडिंग्स, आप देख सकते हो। हम अब भी आपके सामने कुछ वीडियोस डालेंगे रीडिंग के रिलेटेड, जिनको रीडिंग लाइक टफेस्ट मॉड्यूल लगता है उनको बहुत ईजी लगेगा जब हम जैसे भी आपको प्रैक्टिस करवाएंगे, तो आप ज़रूर देखना। तो अगर हम लेवल की बात करें पैसेज टू का, वो आएगा मॉडरेट। फिर अगर हम बात करें नेक्स्ट जो पैसेज है थ्री, तो पैसेज थ्री में चांसेस है आने के answer the following information, like आपने कोई क्वेश्चन दिए गए होंगे और क्वेश्चन में no more than three words के होंगे, तो आपने आंसर जो उसका लिखना होगा वो थ्री वर्ड्स के ज़्यादा नहीं हो सकता, टू वर्ड्स का हो सकता, वन वर्ड का हो सकता, बट थ्री से ज़्यादा नहीं होएगा, ठीक है। ये आपने ध्यान रखना, जो हमारे पास इंस्ट्रक्शंस गिवन होती हैं, ऊपर दिया होता है, तो वो आपने अच्छे से पढ़नी है जब भी आप कोई अटेम्प्ट करते हो क्वेश्चन, ठीक है। कई बच्चे क्या होते हैं, जैसे ट्रू फॉल्स not given है ना, कईयों का ध्यान नहीं जाता, वो येस नो not given मतलब लिख पाते हैं, ठीक है, तो वो गलत होगा। जो उन्होंने दिया कि ट्रू फॉल्स है तो आपने भी ट्रू फॉल्स में ही आंसर देना, येस नो में नहीं आंसर देना, तो आपका गलत होगा, फिर पॉइंट नहीं मिलेंगे आपको। तो अगर हम बात करें पैसेज थ्री की तो पैसेज थ्री आपके लिए इजी आएगा जिन्होंने एग्जाम देना नाइन्थ जन को जनरल वालों का। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो जनरल वालों की जो रीडिंग आएगी वो इजी टू मॉडरेट होगा लेवल। तो जनरल वालों के लिए भी हम अलग सी वीडियो डालेंगे रीडिंग के रिलेटेड, जिनको रीडिंग मतलब कॉम्प्लेक्स लगती है, डिफिकल्ट लगती है, तो रीडिंग उनको ईजी लगेगी। फिर उसके बाद है नेक्स्ट मॉड्यूल यानी कि राइटिंग। तो राइटिंग में सबसे पहले हम बात करेंगे अकेडमिक वालों के लिए। तो अकेडमिक वालों के लिए आपने कौन कौन सी चीज़ें तैयार करनी है टास्क वन में जो आपके लिए बेनिफिशियल होंगी एग्जाम में। तो ये चारों चीज़ों में एक चीज़ ज़रूर आपको मिलेगी एग्जाम में। तो देखते हैं कौन कौन सी चीज़ें। Task one, line, bar, table और मैप। इन चारों में से पक्का श्योर है कि इन चारों में से ही आपको एक चीज आएगी एग्जाम में। तो जिनके पास आ, कोई आपके पास सैंपल्स पड़े होंगे है ना, उनको पढ़ना देखना कि कैसे कैसे लिखा हुआ है, तो आप अपनी लैंग्वेज में लिखना उनको। तो आ, हमने भी बहुत सारी वीडियोस डाली हैं राइटिंग के रिलेटेड। अगर किसी बच्चे को डिफिकल्ट लग रही है चीज़ तो आप राइटिंग की वीडियोस भी देख सकते हो, कैसे कैसे हमने लिखना और कैसे आपके बैंड्स अच्छे आ सकते हैं। तो इन चारों की प्रैक्टिस करनी है अच्छे से। इंटरनेट में भी बहुत सारे, गूगल में बहुत सारे आपके पास सैंपल आंसर्स होंगे, उनको देखना। तो फिर उसके बाद है नेक्स्ट हम बात करें जनरल वालों की। तो जनरल वालों के लिए अगर हम बात करें टास्क वन की, सॉरी टास्क टू लिख दिया गलती से, तो टास्क वन आएगा यहाँ पे। तो टास्क वन की तो यहाँ पे फॉर्मल लेटर आने के चांसेस बहुत है। सो जनरल वालों के लिए फॉर्मल लेटर और फॉर्मल लेटर जितने भी आपके पास क्वेश्चंस पड़े हैं, फॉर्मल लेटर्स पड़े हैं, तो उनको आप प्रैक्टिस करके देखना, उनको लिख के देखना और जिस जिनसे आप ट्रेनिंग ले रही हो, कोचिंग ले रही हो, तो उनको चेक करवाना। पिछले जो लेटर्स आए हुए हैं, जितने भी एग्जाम्स हुए हैं जनरल वालों के लिए, तो आप पिछले लेटर्स भी आप देख सकते हो, क्योंकि कई बार क्या होता है कि एग्जाम में रिपीट हो जाती है, ठीक है, तो आप उनकी प्रैक्टिस करना। फिर उसके बाद है टास्क टू। टास्क टू दोनों का सेम ही होता है, कौन कौन से टॉपिक्स आपने प्रिपेयर करने हैं बताते हैं। फर्स्ट जो टॉपिक है वो है गवर्नमेंट से रिलेटेड। तो गवर्नमेंट से रिलेटेड जितने भी आपके पास क्वेश्चंस है वो आप करके देखना, जितने भी टॉपिक्स हैं। फिर उसके बाद है नेक्स्ट है साइंस एंड टेक्नोलॉजी। साइंस मतलब कोई रोबोटिक्स हो सकता है ना, रोबोट्स के ऊपर, कोई टेक्नोलॉजी के ऊपर रिलेटेड कुछ भी ऐसा, कोई जो नई खोज की गई हो, कोई इन्वेंशन साइंटिफिक, तो आप उनके रिलेटेड आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। फिर उसके बाद है थर्ड है ग्लोबलाइजेशन। फिर उसके बाद है फोर्थ है सोशल इशू। तो सोशल इशू कोई भी हो सकता है, जैसे क्राइम हो गया, रॉबरी होगी, मर्डर हो गया, ये सोशल इशू है जो सोसाइटी के साथ रिलेटेड हो, ठीक है, जो सोसाइटी में हो इशू जो रिसेंटली चल रहे हैं, ठीक है, इस टाइप का टॉपिक आपके पास कोई भी आ सकता। फिर उसके बाद है फिफ्थ है ट्रैवलिंग एंड टूरिज्म। कोई ट्रैवलिंग के रिलेटेड, टूरिज्म के रिलेटेड कुछ भी ऐसा, ठीक है, कुछ भी लाइक कोई हिस्ट्री आ, कोई हिस्ट्री का टूरिज्म के साथ कोई रिलेटेड, सो ऐसा कुछ भी आ सकता है। आपने इस टाइप के आपने ऐसे प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। फिर उसके बाद ये तो हो गए टॉपिक्स। फिर हम देखते हैं कि क्वेश्चन जो होंगे किस टाइप के पूछे जाएंगे आपसे। फर्स्ट जो है वो है discuss both views and give your opinion. कोई स्टेटमेंट दिया और स्टेटमेंट में आप, अ, मतलब दो टाइप के ऐसे हैं, ओपिनियन बेस्ड ऐसे, तो आपने देखना डिस्कशन होगी कि एक बंदे मतलब सम, सम पीपल कुछ ये बोल रहे हैं और कुछ वो बोल रहे हैं, तो आपने दोनों के व्यूज बताने हैं। तो एक बीपी वन बन जाएगा, एक बीपी टू बन जाएगा। जो ओपिनियन होगा वो आपने कंक्लूजन में देना। नेक्स्ट है do the advantages. तो एडवांटेज बेस्ड ऐसे आपके पास कोई भी आ सकता है, सो जितने भी आपके पास, अ, ऐसे सैम्पल्स पड़े हैं उनको देखना। और नेक्स्ट एंड लास्ट टाइप है why is this happening, what are the solutions, कारण बताने हैं और क्या क्या सोल्यूशन है कोई प्रॉब्लम को टैकल करने के, तो वो बताने हैं, ठीक है। तो ये रहा पूरा, हमने प्रेडिक्शन आपको दे दी कि ऐसा एग्जाम में आपको आएगा। और आपने, आप पिछले प्रेडिक्शन भी देख सकते हो, जो भी हमने एक प्रेडिक्शन में बताया एग्जाम उसी बेस के ऊपर आता है, सो आप देख सकते हो एक बार एग्जाम देने से पहले, ये ज़रूर आपके लिए बेनिफिशियल होंगी। तो अगर आपको लगता है कि हमारी जो वीडियोज़ आपके लिए अच्छी हैं, आपके लिए, अ, मतलब आपको कुछ प्रॉफिट मिल रहा है इन चीज़ों से, तो आप प्लीज़, अ, हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हो। साथ ही साथ आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हो। Thank you.